प्लंबर का काम करने वाली इवक को 20 सड़क पर गोली मार दी गोली लगते ही लह लुहान होकर गिरे इवक को मौके पर पहुची असानिय पुलिस ने बियाच्चु के ट्रामा शेंटर अस्परताल में भरती कराया जहां पर इवक की इलाज के दोरान मौत हो गई मौत की सूचना मिलते ही गरामीरों ने राज के राजमार इनच 87 को चक्का जम कर दिया घटनास्तल पर पहुचे एसवी बनारस ने गरामीर के साथ घटनास्तल पर जाकर जाजा लिया और आसपास में लगे CCTV फूटे जारान ने लोगों से पूस्ता सुरू कर दिया प्राराम्भी तोर पर गाउं के ही एक इवक को हिरासत में लेकर आगे की कारवाही के लिए थाने भेज दिया गया मीडिया से बात करते हुए एसवी योग ग्रामीरो ने बताया कि प्रतामदिष्टिया मामला आर्सी बिवात का है जिसमें इवक को गोली मार दी गई घटना की 33 के लिए पुलिस के साथ साथ क्राइम ब्रांज की टीम को भी लगाया जा चुका है इसको शुखिनादिया स्ताने तो अधिया साथी सुगाती लोग बता रहा है अधिया नहीं हमारे संग्यान नों को यह अधिया अधिया प्रजापती है यह सुखे लंबर का काम करते हैं तो वे अपने कराकत पूर गाउं से निकले से लगए नों पॉने दस बज़े करीब रास्ते में ही जो है जो लोगों ने बताया कि एक लड़का बाइक पर फड़ा हुआ तो उसके द्वारा इनको पर फायर किया गया और इनको गंबीर हालत में तौमा सेंटर ले जाए गया है साथी साथी पता चला है कुछ समय पहले एक लड़के से इनका विवाद वा था गाउं की अखलेश सिंग नाम का लड़का है उससे इसाथी नका विवाद भुआता उसी नाम भी जो है कुछ आ रहा है जल्दि हम लोगों ने टीमें लगा दिए जल्दी उसकी गरफस्तारी होगी जल्दी लड़का इसका नाम आ रहा है इसका नाम आ रहा है कि मोके से वह अभी दो तीन गोली चलने की बात है और बाकी डिटेल जो है थोड़े की घटना है बाकी डिटेल आगे मताएंगे लेकिन यह कोई पुराने अब इनमें जगड़े की बात थी जगड़ा अभी डिटेल पूरा जानकरी करें बहुत जल्दी अभी कुछ कहना है क्योंकि लेकिन जगड़े की बात आ रही है वह अभी अब लोग उसको पहलू को भी देखेंगी किस चीज का जगड़ा था यह कुछ